Hey guys, welcome to Success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों गुड न्यूज़ है, बिगेस्ट अपडेट है आप सभी आईटीआई डिप्लोमा स्टूडेंट के लिए। Indian Oil IOCL की तरफ से परमानेंट सरकारी नौकरी की भर्ती एक बार फिर से नई भर्ती रिलीज हो चुकी है, जो कि ऑल इंडिया के फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। That is great opportunity. Official notification out हो चुकी है गाइस Indian Oil की। रिफाइनरी डिवीजन से वैकेंसीज निकाली गई है एंड पाइपलाइन डिवीजन से वैकेंसीज निकाली गई है। तो चलिए डिटेल नोटिफिकेशन वाइज डिस्कस करते हैं कौन कौन से कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है, eligibility condition, selection process and application process वगैरह क्या होने वाली। वीडियोस को ध्यानपूर्वक देखना। बहुत बड़ी कंपनी है, भारत की सबसे बड़ी महारत्ना कंपनियों में से एक है। इनमें से आपको जब जॉब लगेगी तो रॉयल लाइफ होती है गाइस, बहुत अच्छी खासी सैलरी पैकेज के रूप में आपको यहाँ पर दी जाती है। तो पूरी सिलेबस एंड एग्जाम पैटर्न को भी डिस्कस करेंगे, कौन-कौन से ट्रेड अप्लाई कर सकते हैं, सारी चीज़ें मैं बताऊंगा, तो वीडियोस को ध्यानपूर्वक देखना। चलिए स्टार्ट करते हैं। आगे बढ़ने से पहले आप अपना ट्रेड, अपना ब्रांच कमेंट में बताएं, साथ में वीडियोस को लाइक कर दें। हम टारगेट रखते हैं इस वीडियो में, अगर आप आईटीआई डिप्लोमा स्टूडेंट हैं तो वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें ताकि हमें मोटिवेशन मिले इस तरह की रिक्रूटमेंट बनाने का। तो भैया ये है आपका Official Notification, यहीं पे मिल जाएगी recruitment of non executive personnel refinery division and pipeline division 2024। New recruitment है रिफाइनरी और पाइपलाइन दोनों की। तो चलिए नोटिफिकेशन को हम डाउनलोड करते हैं। सो एवरीवन, ये है आपका Official Notification. आपकी जॉब कहाँ कहाँ लगने वाली है ये भी देख लो कि अब आप ज्वाइनिंग करोगे तो जॉब कहाँ पर लगेगी। रिफाइनरी डिवीजन है गुवाहाटी, बरौनी, तो आपकी जो जॉब लगेगी गुजरात, हल्दिया, मथुरा, ये सारी डिपार्टमेंट गुवाहाटी, बरौनी, गुजरात, हल्दिया, मथुरा में आपकी जॉब लगेगी अगर आपको रिफाइनरी डिवीजन में आपको नौकरी लगती है तो। अदरवाइज कई सारे डिवीजन जो हैं जैसे पानीपत हो गया, पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स हो गया, डिगबोई हो गया, बोंगिया गांव हो गया, पारादीप हो गया, पाइपलाइन डिवीजन है ये सारे जितने मैंने बताया, जैसे रिफाइनरी डिवीजन, ये सारे जगह एक है रिफाइनरी का किया जाता है। But pipeline division advertisement number ये अलग से एडवर्टाइजमेंट है जो कि हम डिटेल में बात करेंगे उस एडवर्टाइजमेंट पे भी, वहाँ पर भी आपकी जॉब लगने वाली है। तो ये वैकेंसीज निकाली गई है। रिफाइनरी डिवीजन में आपकी जॉब लगती है तो सैलरी मिलेगी पच्चीस हज़ार से लेकर एक लाख पाँच हज़ार पर मंथ। बहुत अच्छी खासी सैलरी मिलती है यार Indian Oil में, बहुत अच्छी खासी सैलरी। फॉर पाइपलाइन डिवीजन्स की सैलरी होगी ये भी पच्चीस हज़ार से लेकर एक लाख पाँच हज़ार, लेकिन इसमें अलग अलग बेसिस पे तेईस हज़ार से लेकर अठहत्तर हज़ार की सैलरी भी डिस्कस की गई है, जो कि पोस्ट कोड के हिसाब से हम बात करेंगे। पहली वैकेंसी देखेंगे ये हम रिफाइनरी डिवीजन्स का, जूनियर इंजीनियर की वैकेंसी, पहली वैकेंसी निकल के आती है जेई की रिक्रूटमेंट। आज देखो कितना अच्छा शुभ दिन है, आरआरबी जेई की भी वैकेंसी आ चुकी है और डिप्लोमा की वैकेंसीज Indian Oil में भी निकल चुकी है जेई की। जेई की वैकेंसी असिस्टेंट फॉर प्रोडक्शंस में, ये सारे जो डिवीज़न आपको दिखा रहे हैं ये आपके रिफाइनरी डिवीजन्स में अलग अलग पोस्ट आपको मिलेगी। डिगबोई, पानीपत, मथुरा रिफाइनरी, हल्दिया रिफाइनरी, बरौनी, गुवाहाटी में। तो कितना वैकेंसी आप एक बार जरूर चेक कर सकते हैं, अलग अलग पोस्ट वाइज टोटल वैकेंसीज है।
फिर जेई की वैकेंसी असिस्टेंट फोर की मिलेगी इसमें। देन आपको जेई में assistant four P N U O N M में वैकेंसीज है। जेई में आपकी अलग से बरौनी की वैकेंसीज देखने को मिलेगी जो कि technical assistant and junior engineer की वैकेंसीज है। जेई में फिर से आपको मैकेनिकल की वैकेंसीज आपको देखने को मिलेगी अलग अलग जगह पे। फिर आपको यहाँ पर इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए रिक्रूटमेंट निकाली गई है, ये भी अलग अलग फैक्ट्री में है। JE junior quality control analyst में रिक्रूटमेंट है। फिर आपकी junior engineer fire and safety में वैकेंसी है। तो सब पोस्ट वाइज एक बार आप यहाँ पर ज़रूर चेक कर लेना। ये जितनी भी सारी पोस्टें जो जेई की आपने देखी है रिफाइनरी डिवीजन्स में करीब 400 पोस्ट निकाली गई है। सिर्फ रिफाइनरी डिवीज़न में 400 पोस्ट है। एक बम्पर वैकेंसीज है रिफाइनरी डिवीजन्स में। मौका जाने देने का नहीं, चाहे जैसा भी हो, ये जॉब छीन लेना है मुँह से, इस तरह से आपको तैयारी करनी होगी। चलिए बात करते हैं पाइपलाइन डिवीजन्स की। अब मैं पोस्ट जो बताऊंगा एक पाइपलाइन डिवीजन से नंबर ऑफ पोस्ट, हालांकि इसमें ज़्यादा वैकेंसी नहीं निकाली गई है, बट जो भी वैकेंसीज है पाइपलाइन डिवीजन से और एलिजिबल है तो अप्लाई तो करना बनता है। इसमें भी आपको इंजीनियरिंग असिस्टेंट की वैकेंसी मिलेगी इलेक्ट्रिकल्स वालों के लिए, अप्लाई कर सकते हैं। इंजीनियरिंग असिस्टेंट में फिर से आपको मैकेनिकल की वैकेंसीज देखने को मिलेगी। फिर से आपको टीएनआई में रिक्रूटमेंट है इंजीनियरिंग असिस्टेंट की। एक छोटा सा पोस्ट है 400 पोस्ट, 401 नंबर पोस्ट में आप देख सकते हैं टेक्निकल अटेंडेंट की। और ये जो टेक्निकल अटेंडेंट की पोस्ट है यही आपका है आईटीआई स्टूडेंट के लिए। दुख है कि इस बार जो रिक्रूटमेंट आई है Indian Oil में आईटीआई वालों की संख्या बहुत ही कम है, इतनी तो कम नहीं निकालनी चाहिए, बट क्या ही कर सकते हैं, लेकिन घबराना नहीं। Indian Oil में बहुत बड़ी बड़ी रिक्रूटमेंट आना बाकी है गाइस। अभी आपको पता है टेंडर जारी हुआ था, वो टेंडर अलग से कैंसिल कर दिया गया है ये रिक्रूटमेंट निकाल के। तो फिर से एक न्यू टेंडर जारी करके एक बढ़िया वैकेंसीज निकालने वाली है और निकालेगी। बहुत सारी पोस्टें अभी निकली कहाँ है यार, पाइपलाइन डिवीजन से, डिपार्टमेंट से निकलने वाली है, रिफाइनरी से भी अलग से आने वाली है, तो इसकी वैकेंसीज होगी। इसमें अलग अलग आपकी जैसे एन आर पी एल हरियाणा हो गया, आपको S E R P L हो गया, एस आर पी एल हो गया, डब्ल्यू आर पी एल हो गया, इस तरह से जितने भी आपको जो आपको रिफाइनरी डिवीजन्स के साथ साथ पाइपलाइन डिवीजन्स है, ये अलग अलग स्टेट आपको वेरी करता होगा। तो इसमें अलग अलग वैकेंसी है। गुजरात में वैकेंसी ज़्यादा है बारह पोस्ट में, तो यही जो पोस्ट निकाली गई है E R P L Uttar Pradesh से लेकर राजस्थान में, ये technical attendant for I T I student की वैकेंसीज है और बहुत सारे ट्रेड इसमें अप्लाई कर सकते हैं। मैं आपको ट्रेड बताऊंगा तो ध्यान से देखना। चलिए अब क्वालिफिकेशन डिस्कस करते हैं। जितने भी रिफाइनरी डिवीजन में वैकेंसी है भैया, जो भी वैकेंसी रिलीज़ की गई जेई में, सारी पोस्ट डिप्लोमा स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं। हाँ, ग्रेजुएशन भी एलिजिबल है, बीएससी आपने कर रखी हो मैथ फिजिक्स केमिस्ट्री में तो आप अप्लाई कर सकते हैं, बट डिप्लोमा कंपलसरी है। डिप्लोमा केमिकल पेट्रोकेमिकल्स के लिए रिक्रूटमेंट है, मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल्स के लिए वैकेंसीज है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग इलेक्ट्रॉनिक्स वाले अप्लाई कर सकते हैं। जो भी अलग अलग पोस्ट है सब में एलिजिबल होते हैं। जैसे आपका इलेक्ट्रिकल में वैकेंसी है तो डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स इलेक्ट्रिकल्स, ये सारे अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर कोई भी डिग्री नहीं मांगी जाएगी। फिफ्टी परसेंट मार्क्स आपका कंपलसरी होगा। फिर आपकी यहाँ पर मिल जाएगी मैकेनिकल में तो डिप्लोमा मैकेनिकल इंजीनियरिंग से एलिजिबल है। इंस्ट्रूमेंटेशन में तो इंस्ट्रूमेंटेशन, इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंटेशन अप्लाई कर सकते हैं। कंट्रोल इंस्ट्रूमेंटेशन है। एक आपका जूनियर है एनालिस्ट की, जो वैकेंसी क्वालिफाई क्वालिटी में एनालिस्ट की वैकेंसी है, इसमें बीएससी फिजिक्स केमिस्ट्री वगैरह अप्लाई कर सकते हैं। जेई की वैकेंसी असिस्टेंट फोर में फायर एंड सेफ्टी में रिक्रूटमेंट है, इसमें टेंथ पास आपने कर रखी हो तो अप्लाई कर सकते हैं, बट इसमें हाइट मांगी जाएगी, हाइट एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होगी, चेस्ट आपकी fifty eighty one centimetre, five centimetre expansion के साथ, क्योंकि भैया ये जो रिक्रूटमेंट आपकी है वो आपका फायर एंड सेफ्टी की है। पाइपलाइन डिवीजन में आते हैं, जितनी भी इंजीनियरिंग असिस्टेंट की पोस्ट है इसमें भी सारे कैंडिडेट डिप्लोमा अप्लाई कर सकते हैं। मैकेनिकल के लिए है और टीएनआई में इसमें वैकेंसीज है, तो इसमें इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन बहुत सारे ब्रांचेज है वो एलिजिबल है। अब लास्ट जो रिक्रूटमेंट है टेक्निकल अटेंडेंट ग्रेड वन की, इसमें आईटीआई के कैंडिडेट फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। ओके, आप सिंपली टेंथ पास आईटीआई कर रखी हो, ट्रेड कौन सा कर रखी हो आप एक बार जरूर चेक कर लें। Electrician, electronic mechanic, fitter, instrument mechanic, instrument mechanic, chemical plant, machinist grinder, जो mechanic cum operator, electronic communication system, turner, wireman, draughtsman mechanical, mechanical electronics के लिए इंडस्ट्रियल इलेक्ट्रॉनिक्स, तो उसके बाद ये आईटी के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, आरएनएसी एलिजिबल है एंड मैकेनिकल डीजल। और ये बगल में आपकी पोस्ट कोर्सेज भी दिखाई देगी, कितने साल की कोर्सेज वाले कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो ये रही आईटीआई की स्टूडेंट, डिप्लोमा वालों का मैं बता चुका हूँ। आईटीआई स्टूडेंट की एक और वैकेंसीज है, बट उसमें एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड होगी। ये जो पीएनयू में रिक्रूटमेंट है ना जेई की असिस्टेंट की, इसमें आईटीआई के ट्रेड अप्लाई कर सकते हैं। जैसे आईटीआई अपने फिटर ट्रेड में कर रखी हो और दो साल का आपके पास एक्सपीरियंस है तो बिल्कुल आप अप्लाई यहाँ पे कर सकते हैं। बाकी बात नहीं तो आप फ्रेशर कैंडिडेट है तो इसके लिए आप अप्लाई करोगे। और जो जेई की पोस्ट है, जितनी भी जूनियर इंजीनियर रिफाइनरी डिविजन्स में, सब में एक साल का एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड होगा। ओके, तो ये ज़रूरी है, ध्यान से देखना। जितने भी जेई रिफाइनरी में अप्लाई कर रहा है सब में एक साल का एक्सपीरियंस है। यार इस तरह वैकेंसी निकालता है क्यों है, वैकेंसी पहले निकाल लो, बाद में बता रहा हूँ कि सब में एक्सपीरियंस डिमांड होगा। फिलहाल आपने अप्रेंटिसशिप कर रखी है तो वो भी एक्सपीरियंस में गिना जाएगा। आईटीआई वालों के लिए कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है, सिर्फ डिप्लोमा जेई की वैकेंसीज के लिए एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है। एज लिमिट 18 साल से लेकर 26 साल के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। एज रिलैक्सेशन सारे कैंडिडेट को मिलेगी। सिलेबस को हम अलग से डिस्कस करेंगे गाइस, वीडियो लंबी होती जा रही है। जितने भी स्टूडेंट हैं सिलेबस एग्जाम पैटर्न की वीडियो चाहिए कमेंट में आप बात कर सकते हैं, मैं आपको बेहतरीन सिलेबस एंड एग्जाम पैटर्न को बताऊंगा ताकि आप अच्छे बेहतर तरीके से आप तैयारी कर सको। इसकी फॉर्म 22 जुलाई 2024 से स्टार्ट है, 21 अगस्त 2024 तक लास्ट डेट है। तो जाइए जाकर अप्लाई कर लीजिए, सारी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। एडमिट कार्ड जो है 10 सितंबर 2024 को आएगी और इसकी जो पब्लिकेशन कंप्यूटर सीबीटी जो डेट है वो आपका सितंबर 2024 में आपका यहाँ एग्जाम्स ले लिया जाएगा। एप्लीकेशन चार्ज आपका लगेगा तीन सौ रुपये। जितने भी जनरल ओबीसी कैंडिडेट हैं और जो भी S T S C candidate हैं उनके लिए चार्ज यहाँ पर आपका नहीं लगेगा। बाकी बात सारे कैंडिडेट को चार्ज यहाँ पर देनी होगी। बाकी बात सैलरी तो मैं बता चुका हूँ, बेहतरीन सैलरी आपको मिलेगी। सो जाइए, जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं जाकर अप्लाई कीजिए। सारे लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। कुछ एक्स्ट्रा डाउट होगा तो कमेंट में बताइएगा। वीडियो इस पर लगी हो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।